नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS में स्वागत है। काफ़ी दिनों बाद ये वीडियो लेकर आ रहा हूँ क्योंकि एक्चुअली में आप देख ही रहो कि बीपीएससी को लेकर कितना ज़्यादा आंदोलन और पता नहीं क्या क्या हो रहा है। ये सब एक मेंटल हेरासमेंट भी होता है जो पढ़ने वाले बच्चे हैं जेन्युइन उनके लिए। वैसे ये ज़रूरी भी है आपके लिए क्योंकि व्यवस्था में सुधार होना ज़रूरी होता है। सुधार नहीं होगा तो पढ़ने का कोई बेनिफिट नहीं मिल पाता। इसलिए अगर आंदोलन कर रहे हैं, आपका मेंस भले ही हो या प्री हो गया हो, आपको सपोर्ट करना चाहिए क्योंकि अल्टीमेट इसका जो बेनिफिट मिलेगा ना वो आप ही लोगों को मिलेगा और किसी को भी नहीं मिलेगा, है ना। इसीलिए उसके कारण मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। मुझे दो ही चीज़ पढ़ना पसंद आता है, एक पढ़ना और एक पढ़ाना। फालतू का वीडियोज़ मैं भी डाल रहा था चैनल पर, आंदोलन रिलेटेड ये वो सो जो भी है। जब समर्थन करने का टाइम था तो समर्थन किया, अभी फिर से पढ़ाई का टाइम है तो पढ़ाई करते हैं। आज हम क्या सब करेंगे पहले मैं वो बता देता हूँ। जो drishti आईएएस का ये टेस्ट सीरीज है जीएस टू का। जीएस टू मैं क्यों लेकर आया हूँ, क्योंकि स्टूडेंट बहुत सारे मैसेज कर रहे थे अलग अलग प्लेटफॉर्म पर जिनका मेंस है या जो अड़सठवीं की भी तैयारी कर रहे हैं। अड़सठवीं की जो तैयारी कर रहे हैं उनको दिक्कत आ रही है। मेन मैं वो बता देता हूँ, उसके बाद मैं जी एस टू पर आ जाऊँगा, इस पर आंसर राइटिंग पर। जो Bpsc mains देना चाहते हैं अभी, मतलब कि जिनका सिक्सटी सेवेंथ मेंस है, है ना, या जो सिक्सटी एट की तैयारी कर रहे हैं उनका भी जो मेंस देना होगा, इसलिए वो दोनों लोग, दोनों तरह के स्टूडेंट मैसेज कर रहे थे। सिक्सटी सेवेंथ मेंस के जो बच्चे हैं उनका भी ज़्यादा प्रायोरिटी देना चाहिए क्योंकि उनका एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है। संभव है कि दिसंबर लास्ट में एग्ज़ाम हो, अगर आगे भी बढ़ता है तो भी आपको एग्ज़ाम तो देना ही है। ओके, तो इनका डाउट था कि जी एस टू इससे संबंधित आंसर राइटिंग कैसे किया जाता है। जी एस टू के आंसर राइटिंग के लिए आज मैं बताऊंगा आपको आंसर कैसे लिखा जाता है। और सिक्सटी सेवेंथ मेंस के बच्चों का था डाउट स्टूडेंट्स का कि हम मेंस के लिए अप्रोच क्या रखें, मतलब कि पढ़ें कैसे और आंसर कैसे लिखें। इनका ये नहीं था कि किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को लेकर, मेन था कि आंसर राइटिंग कैसे किया जाए। ओके, इसी दो चीज़ पर बात करेंगे हम लोग आज। तो सबसे पहले शुरू करते हैं ना कि आंसर राइटिंग के लिए बेसिक चीज़ें क्या चाहिए होती हैं। जिन लोगों का आंसर राइटिंग अच्छा हो गया है वो इस भाग को स्किप करके आगे जा सकते हैं। जब मैं ये प्रश्न का पूरा हिस्सा बताऊंगा, एक एक प्रश्न इसका मैं नोट डाउन करवा दूंगा। PDF तो मैं इसका प्रोवाइड नहीं करवा सकता हूँ, लेकिन ये पंद्रह रुपये का मिलता है मार्केट में। पंद्रह रुपये में आपको कहीं भी मिल जाएगा। दिल्ली में तो मिलता है, पटना में जहाँ पर बीपीएससी या यूपीएससी का स्टडी मटेरियल मिलता होगा ना, जिन इलाकों में मुझे नॉलेज नहीं है उन इलाकों में पता कीजिए, आपको मिल जाएगा ये। ओके, तो इसको आप खरीद सकते हैं। मैं इसका एक एक क्वेश्चन नोट डाउन करवा दूंगा आपको आगे। तो आंसर राइटिंग के लिए मूल चीज़ चाहिए होता है ना, सबसे पहली चीज़ कंटेंट से भी ज़्यादा जो चीज़ चाहिए होता है ना, कंटेंट बहुत सारे लोगों के पास होता है, है ना। लेकिन सबसे मेन चीज़ चाहिए होता है समझ। समझ जो चाहिए होता है ना, वो चाहिए होता है मुख्य चीज़। समझ नहीं होगा आपके पास तो आप नहीं लिख सकते हैं, है ना। जिनके पास समझ होता है वो आंसर राइटिंग को कंटेंट कम होते हुए भी वो लिख सकते हैं। समझ रहे हो ना, यहाँ मैं समक्ष लिख रहा था। तो समझ क्या होनी चाहिए समझ, जैसे सवाल पूछा गया था, मैं एक आंसर राइटिंग का एक उदाहरण देता हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट ने उसका आंसर लिख के भेजा है, जिसमें था कि राष्ट्रपति का जो पद है, राष्ट्रपति का पद परिवार के उस बुजुर्ग की भांति है, ऐसे ही करके एक सवाल था जिसको, जिसके पास अधिकार नहीं होते हैं फैसले लेने के। इस तरह के क्वेश्चन था। मैं पूरा क्वेश्चन नहीं रिकॉल कर पा रहा हूँ, लेकिन यही था क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में बहुत सारे स्टूडेंट ने ब्लंडर किया है। उन्होंने ये लिख दिया है अंत में कंक्लूजन में कि हाँ, राष्ट्रपति का पद उस परिवार के बुजुर्ग के समान है जिसके पास शासन करने का या निर्णय लेने का अधिकार नहीं है। यहीं पर आपका आंसर पूरा पूरा काट देगा। आपको अगर तीस नंबर का सवाल है या बत्तीस नंबर का सवाल है तो आपको उसमें पाँच नंबर भी नहीं देगा वो, क्योंकि आपने गलत आंसर लिखा है। इसी को बोलते हैं समझ। क्या कंटेंट नहीं है क्या? राष्ट्रपति पद के बारे में सब लोग जानते होंगे, जो भी पढ़ते हैं सब लोग जानते हैं, है ना। तो यहीं पर दिक्कत कर जाते हैं, क्योंकि समझ होनी चाहिए आपको आंसर राइटिंग की। क्या समझ होनी चाहिए कि भारत सरकार या फिर राज्य सरकार, कोई भी सरकार हो, इसके किसी अंग के बारे में कोई पूछा जा रहा हो, आपको उसकी आलोचना नहीं करनी है तब तक जब तक प्रश्न में ये ना दिया रहे कि आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। प्रश्न में ये लिखा रहता है क्रिटिकल एनालिसिस, है ना, या फिर आलोचनात्मक वर्णन शब्द लिखा रहता है, तब तक आप उसकी आलोचना नहीं करेंगे। राष्ट्रपति पद के बारे में आप ये बोल रहे हो कि परिवार का बुजुर्ग है जिसके पास कोई शक्ति नहीं है, आपका आंसर चेक नहीं होगा, काट देगा आंसर को। इसी को बोलते हैं समझ। ये समझ नहीं होगी तो आप आते हुए सवालों को गलत कर देंगे, है ना। इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे सवाल होते हैं जिसमें पूछे जाते हैं स्टूडेंट्स और वो फंस जाते हैं कि उसमें जहाँ पर भी आपसे पूछा जाए कि जजमेंटल तरीका में होना, तो जजमेंटल कभी नहीं होना है, हमें सिर्फ और सिर्फ फैक्चुअल रहना है, एनालिटिकल रहना है, एनालिसिस कर देना है। और अंत में हमें ये बताना पड़ेगा राष्ट्रपति वाले क्वेश्चन में, मैं उसका ही उदाहरण लेके चल रहा हूँ कि राष्ट्रपति का पद जो है वो एक संवैधानिक पद है जो एक संविधान के दायरे में काम करते हैं। अगर राष्ट्रपति का पद इतना ही बेकार होता, उसके पास कोई शक्ति नहीं होती, तो संविधान निर्माता इस पद को कभी नहीं बनाते। राष्ट्रपति के पास विधायी शक्ति होती है, न्यायिक शक्ति होती है, सैनिक शक्ति होती है, हर चीज़ होती है। ये परिवार के नियंत्रक का काम करते हैं, नियंत्रक क्या होता है? पार्टी, पॉलिटिक्स, गवर्नेंस, हर चीज़ से ऊपर है ना। तो इनकी आलोचना नहीं करनी है, इनको संविधान के दायरे में रहकर काम करना होता है। और संविधान के संरक्षक के रूप में भी राष्ट्रपति जाने जाते हैं। उनके शपथ में ये लिखा होता है कि संविधान के संरक्षण की भी भूमिका निभाएंगे। जब आप आर्टिकल 60 में पढ़ोगे कि राष्ट्रपति का जो शपथ है पद के लिए, उसमें वो राष्ट्रपति शपथ लेते हैं कि संविधान के संरक्षक की भी भूमिका निभाएंगे। हालांकि सुप्रीम कोर्ट भी ये शपथ लेता है, लेकिन राष्ट्रपति के पास भी होता है। इसलिए इस पद की आलोचना नहीं करनी है। मैंने आपको क्या समझाया? मैंने आपको बताया कि आंसर राइटिंग के लिए सबसे पहली चीज़ क्या चाहिए होता है? समझ चाहिए होता है, सब्जेक्ट की समझ, सवाल की समझ कि सवाल में पूछ क्या रहा है। यहाँ तक बात क्लियर हो गया है, आगे बढ़ते हैं। अब मैं बताता हूँ और दूसरी चीज़ क्या चाहिए होता है आंसर राइटिंग के लिए। कंटेंट। कंटेंट नहीं होगा, बीपीएससी की मैं खास तौर से बात कर रहा हूँ। देखो यूपीएससी में सवाल दो तरह के आते हैं। यूपीएससी में सवाल आता है, एक है 10 मार्क्स का, एक है 15 मार्क्स का, इसी तरह के आते हैं। एक में लिखना होता है 150 शब्दों में, एक में लिखना होता है 250 शब्दों में। तो यहाँ पर तो लिमिटेड है, यहाँ पर ना आपको लंबी चौड़ी भूमिका बनानी है, ना लंबा चौड़ा कंक्लूजन लिखना है। दो लाइन की भी भूमिका नहीं होती, दो लाइन का भी कंक्लूजन होता है, मुख्य हिस्सा होता है सबसे बड़ा और आंसर ख़त्म हो जाता है। जबकि बीपीएससी में क्या होता है, बत्तीस बत्तीस नंबर के एक सवाल आते हैं, तो इसलिए इसमें आपको 4 से 4.5 पेज लिखना होता है। ये बहुत बड़ा चीज़ होता है। किसी भी टॉपिक पर छोटा लिखना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, बड़ा लिखना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि आंसर भटक जाता है कई बार। लोग शुरू करते हैं राष्ट्रपति से लिखते लिखते कहाँ पर चले जाते पता ही नहीं चलता है उनको। तो इस तरह की चीज़ों के लिए कंटेंट आपके पास बेहतरीन होना चाहिए। यानी कि सबसे पहले आपको आंसर राइटिंग में क्या बनाना होता है, सबसे पहले आपको भूमिका लिखनी होती है। भूमिका के बाद मुख्य हिस्सा आता है, उसके बाद आता है कंक्लूजन। ये इसी में आपका पूरा आंसर ख़त्म हो जाता है। ये लगभग में आपको हाफ पेज तो कम से कम होना ही चाहिए। उसके बाद से ये सबसे बड़ा भाग होता है, ये भी हाफ पेज के करीब में होता है, हाफ पेज। तो इतना में आपका आंसर कंप्लीट हो जाता है। अब कंटेंट क्या होनी चाहिए, जैसे मैं एक सवाल दिखाता हूँ, यहीं पर है। क्या है ये सवाल? ये सवाल है कि भारतीय संघीय ढांचा संवैधानिक रूप से केंद्र सरकार की ओर उन्मुख है, व्याख्या कीजिए। इस सब सवाल को नोट डाउन कर सकते हैं आप। ये सवाल वैसे बहुत सारे लोगों ने लिखा। इस सवाल का मूल क्या है, समझ क्या है, इस सवाल में क्या बन रहा है कि इसमें पूछ रहा है हमें से कि व्याख्या करना है कि भारत का जो संवैधानिक संघीय ढांचा है, फेडरल सिस्टम जो है भारत का, वो केंद्र सरकार को ज़्यादा शक्ति देता है। इसको व्याख्या करना है आपको। इसके व्याख्या करिए। अब इसके व्याख्या के लिए क्या चाहिए आपको, संविधान के लगभग में वो सभी आर्टिकल चाहिए जिसमें केंद्र सरकार को, सेंट्रल गवर्नमेंट को अधिक शक्तियां दी गई हैं, तभी आप लिख सकते हैं इसको। तो उसी को क्या बोलते हैं कि आपके पास कंटेंट कितना ज़्यादा है। अगर कंटेंट नहीं होगा, भले ही सवाल आपको आसान लगता हो, आता हो, लेकिन जब आप लिखने जाएंगे साढ़े चार पेज इस सवाल के बारे में, तो आप वहाँ पर भटक सकते हैं, आप गलत दिशा की ओर जा सकते हैं। इस सवाल में आपको ये लिखना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के कौन-कौन से ऐसे मुख्य ऐसे भाग हैं जहाँ पर शक्तियाँ ज़्यादा दी गई हैं, लेकिन संविधान में जो सुप्रीम कोर्ट के बहुत सारे फैसले हैं उनके द्वारा बताया गया है कि देश में ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट, ना तो संसद की प्रधानता है, ना न्यायपालिका की प्रधानता है और ना विधायिका की प्रधानता है जो विधानसभा में होती है। किसकी प्रधानता है? हमारे संविधान में संविधान को सबसे अधिक प्रधानता दिया गया है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ज़रूर है हस्तक्षेप ज़्यादा उनका ज़रूर हो, तो उनको शक्तियाँ ज़रूर ज़्यादा दी गई हैं, लेकिन वो शक्तियों का दुरुपयोग नहीं कर सकती हैं क्योंकि वो भी संवैधानिक दायरे में बंधी हुई है। तो ये क्या होगा, एक, एक बेस्ट आंसर होगा। आप लोग क्या करते हैं, आप लोग शुरू से अंत तक सारे आर्टिकल लिख देते हैं एग्जाम में, फैक्ट में भर देते हैं सारे आंसर में, और फिर बोलते हैं कि मेरा आंसर कंप्लीट हो गया। आंसर वैसे कंप्लीट नहीं होता है, आपको कंक्लूड करना होता है बहुत अच्छे से, मुख्य हिस्सा और कंक्लूजन मिला के कि संविधान में अवश्य केंद्र सरकार को अधिक शक्तियां दी गई हैं। क्यों दी गई हैं? हमारा इतिहास ऐसा रहा है, हमारा इतिहास ऐसा रहा है कि जब जब सेंटर गवर्नमेंट, अ, कम, कमज़ोर हुआ है तब तब हमारे भारत में विभाजन हो गए थे। कितनी ही बार हुए हैं, अलग-अलग राज्यों में राज्य बन जाते हैं। मौर्यों के बाद भारत सरकार ही थी जो सेंटर सबसे ज़्यादा मजबूत बन पाई, तो इसलिए सेंटर को ज़्यादा शक्तियाँ दी गई इतिहास से सीख कर कि हाँ भाई गवर्नमेंट मजबूत होना चाहिए केंद्र सरकार। लेकिन राज्यों को भी शक्तियाँ दी गई हैं, शक्तियों का विभाजन किया गया है अपने यहाँ। राज्यों के बीच में भी राज्यों की भी शक्तियाँ हैं, और कौन से हैं, सातवीं अनुसूची है। किसी ने भी आंसर में शेड्यूल सेवन का जिक्र नहीं किया था कि राज्य सूची है, केंद्र सूची है और समवर्ती सूची है। किसी ने भी जिक्र नहीं किया था कि राज्य सूची, केंद्र सूची, समवर्ती सूची में तीनों को अलग-अलग शक्ति, दोनों को अलग-अलग शक्तियां दी गई हैं। राज्य सूची के विषय पर जब सेंटर को कोई कानून बनाना है तो आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत केवल और केवल राज्यसभा में ही कानून बनाया जा सकता है। बहुत सारे स्टूडेंट ने इस चीज़ को लिखा ही नहीं, तो आप सोचते हो आप टॉप क्यों नहीं कर जाते, तब तो आपको एवरेज मार्किंग ही मिलेगा, पंद्रह, सोलह, सत्रह इतना ही नंबर मिलता है। इतना जल्दी नंबर मिल जाए वो भी काफ़ी है, नहीं तो दस नंबर, ग्यारह नंबर, बारह नंबर बिठा के छोड़ देते हैं वो पूरे आंसर पर। तो इन चीज़ों को आपको लिखना पड़ेगा। आप क्या करते हो, जैसे, जैसे सवाल ने पूछा कि भारतीय संघीय ढांचा संवैधानिक रूप से केंद्र सरकार की ओर उन्मुख है, व्याख्या कीजिए। आप सीधा सीधा पहले क्या लिखते हो? हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो आप, बिल्कुल सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर ही उन्मुख है, और सारे आर्टिकल लिख देते हो, सारे आर्टिकल समर्थन कर देते हो इस सवाल का, बस सवाल ख़त्म। ऐसे नहीं होता है, आपको ये भी बताना पड़ेगा कि नहीं ऐसा नहीं है। हालांकि इस तरह की चीज़ें हमारे संविधान में बिल्कुल झुका हुआ है केंद्र की ओर, लेकिन राज्यों को भी शक्तियाँ दी गई हैं शेड्यूल सेवन के तहत। राज्य सूची बनाया गया है जिस पर सेंट्रल गवर्नमेंट सामान्य रूप से कानून नहीं बना सकती है, और कानून बनाने के लिए आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत राज्यसभा की एक ही जगह, आ, आ, कुछ ही जगह हैं ऐसी जहाँ पर राज्यसभा की जो शक्तियाँ हैं वो लोकसभा से ज़्यादा है, तो वो आर्टिकल उनचास भी उनमें से एक है, जहाँ पर आर्टिकल दो सौ उनचास के द्वारा राज्यसभा को दो तिहाई बहुमत से ये पारित करना होता है कि राज्य सूची पर केंद्र सरकार कानून बनाएगी, तभी बन सकता है उस पर कानून। इस तरह के आंसर जब आप लिखोगे तो क्या होगा, पूरा आंसर कंक्लूड होके एक बेहतरीन आंसर बनता है। सिर्फ फैक्ट से आंसर कंप्लीट नहीं होता है। इसी को क्या कहते हैं बंधुओं, समझ कहते हैं। उसके बाद तो आप लोग सारा भर ही दोगे कि ये ये आर्टिकल हैं, जैसे इसमें भी आंसर दिया हुआ है। देखो इन्होंने भी शुरू किया है सबसे पहले सातवीं अनुसूची से ही, अभी मैंने देखा इनका आंसर तो उसके बाद से सारे आर्टिकल इन्होंने लिखे हैं। फिर ये भी बताया है कि कहाँ कहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट राज्य सरकारें मिलकर काम करती हैं, सारा कुछ बताया, राज्यपाल की शक्तियाँ हैं या अधिकारियों पर नियंत्रण है, सब कुछ बताया हुआ है। ओके, तो यही आपको फिर तो आप लिख ही देते हो सारा कुछ जो आप लिखते हैं, लेकिन इन चीज़ों को आंसर में कंक्लूड कीजिए। जब मैं आंसर पढ़ता हूँ या चेक करता हूँ तो कुछ कुछ ही आंसर ऐसे होते हैं ना जिनको पढ़कर लगता है कि वाह क्या लिखा है, मज़ा आ गया। बाकी आंसर बोरिंग लगते हैं। और ये मुझे अगर लगता है तो जो चेक करता है वो तो एक दिन में सौ कॉपी चेक करता है, उसको भी ये चीज़ फील होता होगा। ओके, अब आते हैं इसके सारे सवाल मैं बता देता हूँ कौन कौन से सवाल पूछे गए हैं। तो दो चीज़ ही मैं मुख्य रूप से होता है किस चीज़ के लिए, आंसर राइटिंग के लिए मैंने क्या क्या बताया, एक होता है समझ और दूसरा होता है कंटेंट, तीसरा होता है कि आपकी शैली कैसी है। अब आंसर कुछ कुछ होते हैं जो कहानी के जैसे शुरू करते हैं ख़त्म कर देते हैं। आपसे आंसर पूछा गया, आपसे कहानी नहीं पूछी गई है, इसलिए आंसर को जब भी शुरू कीजिए तो थोड़ा सा मुख्य पहले सबसे पहले इंट्रो लिखो। इंट्रो से पहले भी कुछ लोग ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर बना देते हैं, ये गलत है। इंट्रो से पहले कुछ भी नहीं बनाना, इंट्रो लिखो, उसके बाद जिस जो आपको बनाना है वो बनाओ, दिखाना है विशेषता या परिणाम या फिर कारण, जो भी बनाना है। उसके बाद फिर मुख्य हिस्सा लिखिए, फिर कंक्लूजन लिखिए, मैप डालना है तो मैप बनाइए, आंसर आपका ख़त्म हो जाता है। बस वही चीज़ होता है। और जिनको मेंस देना है अभी सिक्सटी सेवेंथ का, आंसर प्रैक्टिस अगर आपका अच्छा है, बहुत सारे लोगों ने मुझे भेजा तो मैंने उनको बोला कि अब आप आंसर प्रैक्टिस से ज़्यादा कंटेंट पर फोकस कीजिए। कंटेंट इकट्ठा करना बहुत ही ज़रूरी होता है। जो लोग मेंस देने जा रहे हैं उनको खासतौर से ये चीज़ सुनना चाहिए। कंटेंट आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। कंटेंट नहीं होगा तो आप कितना भी प्रैक्टिस कर लो, एग्जाम में अगर नया सवाल आएगा तो आप वहाँ पर नहीं लिख सकते हैं। इसलिए जो भी लोग एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, अब आपका मुख्य फोकस होना चाहिए। अगर आपकी लेखन शैली अच्छी हो गई है, आप अगर आप अशुद्धियाँ नहीं करते हैं आंसर में, हिंदी लिखने में गलतियाँ नहीं करते हैं और आप आंसर लिख लेते हैं चार पेज का, है ना, तो आपको अब एक ही चीज़ पर फोकस करना है, कितना ज़्यादा मैं बुक्स पढ़ूँ, रिवाइज़ कितना ज़्यादा करूँ, बुक्स पढ़ना है जितना ज़्यादा हो सके, ज्योग्राफी का, पॉलिटी का, हिस्ट्री का, न्यूज़पेपर पढ़ने हैं, करंट अफेयर पढ़ने हैं, बुक्स पढ़ने हैं, और इनको रिवाइज़ करके जाना है, जिससे आपका आंसर लिखने में वहाँ पर दिक्कत ना हो। आंसर राइटिंग की रोज़ प्रैक्टिस तीन ही घंटे का कीजिए, तीन घंटे से ज़्यादा नहीं। बाकी जो आप छः सात घंटे पढ़ते हैं, छः से सात घंटे तो पढ़ते होगे ना मिनिमम, नहीं तो मेंस देने मत जाना अगर नहीं पढ़ते होगे दस घंटे तो। तो दस घंटे अगर आप पढ़ रहे हैं तो बाकी समय कंटेंट इकट्ठा करने पर, पढ़ने पर, रिवीजन पर देना, सिलेक्शन गारंटेड हो जाता है। ओके, चलो मैं एक और सवाल का समझा देता हूँ। पहले सवाल नोट डाउन कर लेना इसका सभी लोग जिनको भी सवाल ये चाहिए होगा। पहला है कि भारतीय संघीय ढा-, संघीय ढांचा संवैधानिक रूप से केंद्र सरकार की ओर उन्मुख है, व्याख्या कीजिए। अड़तीस अंक का है। भारतीय राज्यों के असमान विकास ने कई सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समस्याएं पैदा की है। बिहार के विशेष संदर्भ में इस कथन का समालोचनात्मक वर्णन कीजिए। ओके, अगला है कि भारत की संसद राष्ट्रीय एकता के लिए एक प्रभावी मंच है, चर्चा कीजिए। सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, यूपीएससी के भी हैं इसमें सवाल, बीपीएससी के भी हैं और यूपीपीसीएस के भी सवाल हैं इसमें। ई गवर्नेंस से आप क्या समझते हैं? बिहार में ई गवर्नेंस के कार्यान्वयन की स्थिति की विवेचना कीजिए। अगला क्वेश्चन है। उसके बाद है कि संविधान और संवैधानिकता में क्या अंतर है, मैं इसको समझा दूंगा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा प्रतिपादित मूल संरचना के सिद्धांत, मूल संरचना किसमें आया था? उन्नीस सौ तिहत्तर केशवानंद भारती बनाम भारत संघ मामले मूल संरचना के सिद्धांत को दिया गया था। मूल संरचना अनडिफाइन है हमारे संविधान का। के सिद्धांत की आलोचनात्मक चर्चा कीजिए, क्रिटिकल एनालिसिस के लिए बोल रहा है आपको। ओके, अगला है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत एक समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, गणतांत्रिक राष्ट्र है। ये सब कब जोड़ा गया है? बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया है। इस घोषणा को लागू करने के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या है? ये जो समाजवादी है, धर्मनिरपेक्ष है, लोकतांत्रिक है, संविधान में ऐसे कौन-कौन से आर्टिकल हैं जो इन चीज़ों को लागू करते हैं? तो धर्मनिरपेक्ष के लिए आप क्या बोल सकते हो? पच्चीस, छब्बीस, उनतीस, तीस, इन सब का उदाहरण दे सकते हो जो मूल अधिकार में दिया गया है। उसके बाद से लोकतांत्रिक के लिए भी आप बता सकते हो कि हमारे यहाँ लोकतांत्रिक तरीके हैं। समाजवादी के लिए बता सकते हो कि डीपीएसपी में समाजवाद की बात की गई है। भू सुधार का एक्ट लाया गया था बाद में, जिसको नाइन्थ शेड्यूल में डाला गया संविधान के, है ना। तो इन सब चीज़ों को बता सकते हो। आसान सवाल है ये। न्यायिक सक्रियता, सक्रियता यानी कि जुडिशियल एक्टिविज्म, ओके, शासन, भारतीय शासन प्रणाली में एक समसामयिक परिघटना है, टिप्पणी कीजिए और न्यायिक सक्रियता के पक्ष और विपक्ष में तर्क दीजिए। बहुत ही अच्छा सवाल है, इसको आप लिख सकते हैं। बिहार की राजनीति में राज्यपाल की शक्तियों और कार्यों की विवेचना कीजिए, इसको आप लिख सकते हैं। बहुत ही आसान सवाल थे, कोशिश मैं करूंगा इसका PDF संभव होगा तो मैं डाल दूंगा, कॉपीराइट आने का डर रहता है इसलिए मैं नहीं डालता हूँ। अब चलते हैं संविधान और संवैधानिकता में मैं अंतर बता देता हूँ। यहाँ पर देखो संविधान और संवैधानिकता लिखा हुआ है। संविधान और संविधान पहले डेफिनेशन पर आ जाता हूँ जो ऑफिशियल होता है, उसके बाद मैं तो समझा ही दूंगा कहाँ गया संविधान, ये रहा संविधान और संवैधानिकता। संविधान एक दस्तावेज है जिसमें किसी देश की सरकार की संरचना और देश के शासन के संबंध में नियम होते हैं। ओके, संविधानवाद कहता है कि किसी देश के नागरिकों की स्वतंत्रता को रोकने के लिए या सुनिश्चित करने के लिए कि सरकार अपने अधिकार से परे नहीं जाती है, किसी देश के संविधान पर प्रतिबंध लगाए जाने चाहिए। संवैधानिकता का मतलब क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। ओके, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि संविधान का डेफिनेशन अगर आपको सही से पता होगा ना, डेफिनेशन और एनसीईआरटी अगर आपने पढ़ा होगा, जैसे भारत का जो संविधान है उसका मुख्य कार्य क्या है? सरकार जो है ना, भारत सरकार या राज्य सरकार, इनके शोषण से आपको बचाना है संविधान का मुख्य काम। मैंने अब ये क्या बोल दिया, इस संविधान में तो सरकार को चलाने के लिए, सरकार को चलाने के लिए तो नियम कानून दिया ही हुआ है, साथ में प्रतिबंध भी लगाए गए हैं सरकारों पर कि आप नागरिकों के अधिकारों का हनन नहीं कर सकते हैं। यानी कि संविधान जो है वो हमें सरकार से भी बचाती है, संविधान जो है वो हमें भी अपने से भी बता बचाती है, हमें खुद से, खुद से मतलब आपको आप ही से बचाती है संविधान। एनसीईआरटी पर नए समझ बनेगा। क्या मैंने बोला, इसका मतलब होता है मान लो देश में भ्रष्ट सरकार आ जाए कोई, बिहार में जैसे बहुत भ्रष्ट सरकार है वगैरह वगैरह, आप सब सोचोगे कि क्यों ना चलो मिलकर सैनिक शासन लगा दिया जाए राज्य में, है ना, बिल्कुल सेना को सौंप दिया जाए, डिसिप्लिन होना चाहिए ये। और बहुत सारे लोग प्री मेच्योर एज में ये सब चीज़ बोलते भी हैं कि अरे सैनिकों को शासन दे देना चाहिए, गोली मार देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। इस सोच से भी आपको बचाती है, क्योंकि सैन्य शासन हो सकता है दो दिन के लिए अच्छा हो, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये भी तो आपके अधिकारों को छीन लेगा। अफस्पा जहाँ पर लगा हुआ है, यही तो है अफस्पा, वहाँ पर क्या हो रहा है, सैन्य शासन ही है, तो वहाँ के लोगों को जाके पूछो, गोली मार देता है कोई भी सैनिक कहीं भी किसी को भी, इस तरह की चीज़ों को वो लोग फेस करते हैं। तो यानी कि संविधान सरकार से तो आपको बचाती ही है, या और किससे बचाती है, आपको खुद से भी बचाती है, आपको अपनी सोच डिस्ट्रक्टिव होने से भी बचाती है। इसी को संविधानवाद कहा जाता है। संवैधानिक शासन का मतलब क्या होता है, यूपीएससी दसियों बार पूछ चुकी है, सीमित शासन।
शासन कभी भी असीमित होगा तो चीन जैसा बन जाएगा अपना देश, या संविधान का जहाँ पर शासन नहीं होगा तो पाकिस्तान जैसा अपना देश बन जाएगा। अपना देश उन लोगों जैसा नहीं है, सीमित शासन है, यानी कि शासन होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि हर समय पीछे कोई पुलिस वाला आपके चलता ही रहे, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। इसी को क्या कहा जाता है? संविधानवाद। तो संविधानवाद एक्चुअली में वो सिद्धांत है जिसके तहत इन चीज़ों की चर्चा की जाती है। दूसरे शब्दों में एक संवैधानिक दस्तावेज है जो एक राज्य की शक्ति को सीमित करता है, जबकि संविधानवाद एक राज्य की शक्तियों को सीमित करने के पीछे एक सिद्धांत है। जिस सिद्धांत के तहत राज्य की शक्तियों को सीमित किया जाता है वो सिद्धांत कौन सा है? संविधानवाद। क्लियर हो गया होगा यहाँ तक। अब एक और सवाल को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ जिससे आपको आंसर कैसे लिखना है ये थोड़ा और क्लियर हो जाएगा। मूल मोटिव वही होता है, पेन चलवाना आपका। और एक और वीडियो मैं आज डाल दूंगा जो 68 Bpsc ki taiyari कर रहे हैं उनके लिए। इस सवाल को हल करते हैं कि ई गवर्नेंस से आप क्या समझते हैं, बिहार में ई गवर्नेंस के कार्यान्वयन की स्थिति की विवेचना कीजिए। तो बिहार के परिप्रेक्ष्य में आपसे ई गवर्नेंस के बारे में पूछा गया है, ये सब तो मेरे नोट्स हैं। तो चलिए देखते हैं ई गवर्नेंस के बारे में क्या लिख सकते हैं हम लोग। ई शासन, ई शासन ही तो होता है ना ई गवर्नेंस का हिंदी। क्या होता है ये? खासतौर से 2014 में जब से मोदी जी की गवर्नमेंट आई है तब से बहुत ज़्यादा चर्चा में है। यानी कि इस तरह के सवाल आपको खुद से ही पढ़ने चाहिए। यानी कि शासन में जब हम सूचना प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी को ऐड कर देते हैं तो इन दोनों को ऐड करने से क्या बन जाएगा? ई शासन। यानी कि हमें शासन करना है लेकिन उसमें हमें इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों, इलेक्ट्रॉनिक मतलब सूचना प्रौद्योगिकी को ऐड करना है। इसको अब ऐड करने के पीछे क्या कारण हो सकता है? इससे क्या होगा, जो शासन कर रहा है शासक, और इस तरह की चीज़ें आपको बनानी होती हैं, शासक और शास, जो शासक है और शासित है, इसके मध्य की दूरी जो है वो कम हो जाएगी। यही तो मुख्य मोटिव होता है ना ई गवर्नमेंट का। डिजिटल इंडिया प्लेटफॉर्म जैसी चीज़ें क्यों लाई गई, आप मुझे बताओ। ये डीबीटी जो सुनते हो, डायरेक्ट बेनिफिशरी ट्रांसफ़र, कि पैसे डायरेक्ट अकाउंट में आएंगे, इस तरह की चीज़ें क्यों लाई गई? इस तरह की चीज़ें इसीलिए लाई गई, ई शासन के लिए ही लाई गई। अब आपको इसकी उपयोगिता को लिखना है कि ई शासन के लिए क्या क्या उपयोगिता हो सकते हैं। इसका हो सकता है कि सूच-, जो सूचना प्रौद्योगिकी से देश जुड़ जाएगा तो भ्रष्टाचार कम होगा, पॉल्यूशन कम होगा, उसके बाद सरकार जनता के बीच दूरियां कम हो जाएगी, पर्यावरण संरक्षण मदद मिलेगा, जनता आधारित ज्ञान आधारित समाज बनेगा, लोग जागरूक होंगे, लोग गवर्नमेंट को डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं, गवर्नमेंट डायरेक्ट आंसर देगी जनता को, जवाबदेहिता बढ़ता है, उत्तरदायित्व तो बढ़ता है। मोदी जी क्यों डायरेक्ट लोगों से संवाद करने में विश्वास करते हैं, क्यों ई गवर्नमेंट जैसे पोस्ट पोर्टल बनाए गए? सोचो बीपीएससी का फॉर्म जिस समय में ऑफलाइन डाला जाता होगा उस समय में कितनी दिक्कत आती होगी। तो यही सब चीज़ें क्या किस में आती हैं, इस गवर्नमेंट में आती हैं। हेल्थ के लिए नया जो आयुष्मान भारत लाया गया, जिसमें कोई भी पेपर का काम नहीं होता, किसी भी लिखा पढ़ी का काम कुछ भी नहीं होता, बस एक अंगूठा से काम चल जाता है। वो किसका उदाहरण है? ई गवर्नमेंट का ही उदाहरण है। इसके लिए भारत सरकार बहुत सारी योजनाएं चल रही है। अब बिहार सरकार के समक्ष जो योजनाएं हैं जो ई गवर्नमेंट के लिए चला रही है, वो एक दो मैं यहाँ पर पढ़ा देता हूँ। देखो ई गवर्नमेंट का इन्होंने बहुत अच्छा लिखा हुआ है, गवर्नमेंट टू सिटीजन नागरिक, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट सरकार सरकार से संवाद कर सकती है, सरकार व्यवसायियों से संवाद कर सकती है, सरकार अपने एम्प्लॉय से भी संवाद कर सकती है। किसके द्वारा? ई शासन के मजबूत होने से। ओके, उमंग ऐप का उदाहरण दिया है, परिवेश ऐप का उदाहरण दिया है, ई खरीद पोर्टल का, H R M S portal का उदाहरण दिया। इसके अलावा आप ई नैम भी लिख सकते हो, agriculture national electronic national agriculture market, इन सब चीज़ों के बारे में भी, डिजिटल इंडिया के बारे में लिख सकते हो, आयुष्मान भारत के बारे में लिख सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस ऑनलाइन बन जाती है, इन सब चीज़ों के बारे में भी लिख सकते हैं, एफ I R online दर्ज कर सकते हैं। तो ये सब किसका भाग होता है? ई शासन का भाग होता है। तो इसका मैं PDF प्रोवाइड करवा दूंगा आपको टेलीग्राम पर। Telegram चैनल का लिंक दिया होगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने अपने हिसाब से पढ़ाने समझाने की कोशिश की है, आंसर राइटिंग में आपको ज़रूर मदद मिलेगा। इसका PDF कल अपलोड हो जाएगा Telegram चैनल पर, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं उसको। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहता है। मुझसे कुछ पूछना होता है तो इंस्टाग्राम का दिया हुआ रहता है लिंक, वहाँ पर आप पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना, और आंदोलन हो रहा है तो उसको समर्थन कीजिए। आप अगर मेंस भी दे रहे हैं तो भी समर्थन कीजिए। ऐसा नहीं होता है कि आपके 113 नंबर आ गए तो आप योग्य हो और 109 नंबर जिनके आए हों अयोग्य हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ये सोच सही नहीं होता है। अगर आपके चार तुक्के सही लग गए हैं तो आप 113 पर हैं, जिनके तार चार तुक्के गलत हो गए हैं वो 108 नंबर पर हैं, 107 नंबर पर। कोई भी 150 का 150 किसी को भी नहीं आता, इतना मैं भी जानता हूँ, मैं पढ़ाता हूँ इसलिए मैं जानता हूँ। तो सपोर्ट कीजिए। बाकी वीडियो जैसा भी लगा हो बताना, आगे भी इस तरह का वीडियो आता रहेगा। Thank you so much आप सभी का।